वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने आज बजट पेश किया, क्या कुछ मिला है? मेरे साथ इस वक्त बातचीत करने के लिए रामदास आठवले जी मौजूद हैं। सर, पहली बात, बजट पर आपका फर्स्ट रिएक्शन क्या होगा, जिस तरीके से बजट इस बार पेश किया गया है?
हाँ तो ये जो बजट है, बजट देश को विकास के दिशे इंफ्रास्ट्रक्चर को कम से कम 10 लाख करोड़ रुपया इसमें दे दे दिया है। इसमें अनुसूचित जाति है, जनजाति है, दिव्यांगजन लोग है, उसके साथ साथ मतलब सीनियर सिटीजन लोग है, किसान है, ऐसे तो सभी लोगों को बहुत ही अच्छी तरह मतलब बजट इसमें दे दिया है। हमारे सामाजिक न्याय डिपार्टमेंट को भी अच्छा बजट दे दिया है।
कितना बजट मिला है सर आपके डिपार्टमेंट को?
सामाजिक सामाजिक अभी सामाजिक न्याय और आदि सामाजिक न्याय के साथ साथ आर्थिक न्याय का ये जो बजट है, ये बजट बजट है और ये बजट में मतलब हमारे मंत्रालय को भी अच्छा बजट मिला है। चलो।
सर, विपक्ष अपोजिशन ये कह रहा है कि ये सिर्फ 2024 और जो राज्यों में आज चुनाव है उसको देखते हुए ये बजट दिया गया है, हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, मध्यम वर्गीय को, गरीब लोगों को नहीं मिला इसमें।
मुझे लगता है कि मध्यम वर्गियों को बहुत इसमें छूट दे दी है, मध्यम वर्गियों को ध्यान में रखकर ये बजट बनाया गया है, आम आदमी को देखकर बजट बनाया है। तो अपोजिशन वाले तो बोलते रहेंगे, लेकिन ये बजट बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट है, देश के विकास का दायरा बढ़ाने वाला ये बजट है। तो अपक्ष विपक्ष वाले जो भी बोले, लेकिन हमने देश के लिए बजट दे दिया है, लोगों के लिए बजट दिया है।
2024 में इसका फायदा होगा? इस बजट से?
हाँ, नहीं नहीं, फ़ायदा होगा नहीं होगा, लेकिन फ़ायदे के लिए हमारा ये बजट नहीं है, लोगों के लिए हमारा बजट है।
ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो साफ तौर पर है, जिस तरीके से अभी केंद्रीय मंत्री बता रहे थे कि बजट आम लोगों के लिए है, लेकिन अब ये देखना होगा इस बजट से आम जनता को कितना फ़ायदा होगा।